हेलो दोस्तों नमस्कार स्वागत करता हूँ एक बार फिर से मैं आप सब का आपके अपने चैनल सिंप्लिसेटेंड फाइनेंस में आज की वीडियो में मैं ये बताने वाला हूँ कि आपका राइट अफ किया हूँ लोन भी रिकवर हो सकता है और इसके लिए पॉब्लिक सेक्टर बैंक्स एक स्पिशल ड्राइव चिला रहे है और प्राइवेट सेक्टर के बैंक भी उनके नक्षे कदम को जल्दी फॉलो कर लेंगे गवर्न्मेंट के ऐसा मानना है कि बेट डेट के होजे से बहुत सारे पैसे उनके डूग रहे हैं और इसलिए गवर्न्मेंट ने ये कहा है कि भाई जितना हो सकता है आप रिकवर करो मैंने मेरे पूरारे वीडियो में भी बता रखा है कि राइट ओफ होने के बाद मैंने पहले वीडियो बुना है राइट ऑफ के उपर आप उसे देख सकते हैं मुसका लिंक दे दूगा नीचे डिस्क्रिप्शन में कि राइट ओफ होने के बाद में बेंग आपको चेस कर सकता है आप से पैसे मांग सकता है रिकवरी वाले आपको कोल कर सकते हैं कई लोगों कर लगता है कि अगर एक बार लोन राइट ओफ हो गया खाते से हट गया तो इसके बाद उस लोन की मांग नहीं की जा सकती लेकिन सोचना गला थे राइट आफ का मतलब होता है कि अपने अकाउंट क्लीन रखने के लिए बैंक उसे हटा देते हैं लेकिन कहीं ने कहीं अपने रिकॉर्ड में रखते हैं और उसके बाद रिकवरी वाले कुट्टों को पिशे लगा देते हैं जो भाँ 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 दरव कि आपको परिशान करते रहते हैं वाफ़दार तो नहीं कहुंगा बंगों करते हैं सवार्थ होते हैं कमिशन के चक्र में सारा काम करते हैं इन से अट करे आ Bowl Safety still homes ईग्सपेंसिव कमिश्पेंसिद बहुत बउध सिपए चीप वहोत ही दो नहीं दोग होते हैं तो ब vita ran बना रहा हूं कि आप यह कभी मत सोचे के राइट ओफ लॉन जो है रिटन ओफ लॉन जो है वह आपको दुबारा चुकाना नहीं है आप से बिल्कुल उसकी मांग की जा सकती और इसलिए आप उसका सैट्लमेंट करवा लीजिए अगर आपको पैसे नहीं है कि सेट्लमेंट क्यों करवाएं क्योंकि अपने लोन लिया था लोग अगर आपने ले लिया है तो सबसे तरीका है कोार्य लोग सोचते कि रिफिव वाली बाते मत करो कि इतना बोगने के बाद बुगत के बाद थी अभी सिभिल की चिंता है क्या एगर किफ़ाट है अगल के चकर फॉस गई हो तो मैं कहता हूं कि कॉझ की कोई का लौन बोश्ट कोई भी बैंक के लौन के चक्र कार्मने फॉसे बैंक एन फॉन डॉन डिकाल लॉन आजकल तो तुर्रे आ गए है पे लेटर और भी बहुत सारे तुर्रे मार्केट माइंगे लेकिन उन सब को प्रॉपस यह की रहेगा आपको फंसला थोड़े बोलने में तकलीफ हो रही है इसलिए अगर थोड़ा बोलने में उचकता हूं तो माफ कर दीजिए लेकि जितना भी बोलूगा काम की बात मिलो तो लोन बिल्कुल नहीं लेना है किसी के अगर पचास रुपे भी अपने ले रखे हैं और आपको लगता है कि यार अगर हो लेकिन आप उसे दे दीजिए माते के ऊपर किसी कोई कर दें रखना है कि एक रुपया नहीं रखना है कि यह कर जाए कि अपने माथे को पर लेकर नहीं जाना है और जब हम लोग जागरूख होंगे हम सब तो डेट के दल्दल में बिल्कुल नहीं फसेगी और अगर आप फस गए हो यह तो मेरे मेरे बहुत सारी वीडियों को कैसे हैं घर पर गया तो क्या करे रिलिटिव को प्रेंसान करते हैं तो क्या करें इंट्रेस लगा दिया हैं तो क्या करें सेटलमेंट नहीं कर रहा है तो क्या करें इस बाउंस हो गया है तो क्या करें हर तरीके के वीडियो चेक दे दिया है और बाउंस हो गया है तो क्या करें केस हो गया है तो क्या करें लोका दालत का नोटिस आ गया है तो क्या करें रिकॉल नोटिस आ गया है तो क्या करें मैंने ह जाये लिए वीडियो देखिए और फिर भी अगर आपको लगता है कि यार कुछ हो सकता तो कमेंट तो हमें कमेंट बॉक्स कमेंट कीजिए जबाब दूगा तो अब को कहता है अभी नहीं हो रहा है तो अभी मैं आपको छोड़ने वाला लेकिन आपको मैं छोड़ूगा नहीं आप यहार चोड़ो ना तो बहुत अधर लागे लेकिन आप दो हाथ दो कदम चलोगे वास्ता में मुझे जंजल समुक्त होना है तो बिलिग में दस कदम चलूगा आपको उस जंजल से बाहर निकालने बीस कदम चलूगा और सो कदम चलूगा लेकिन आपकी वीतरे की इच्छा होनी चाहिए कि अब मुझे डेट फ्री रहना है इस वीडियो के माद्यम से इस चैनल के माद्यम से में एक डेट फ्री कम्यूनिटी क्रेट करने की कोशिस करवाओ और अगर आप कर्जमुक्त होंगे आपका घर कर्जमुक्त होगा तो समाज कर्जमुक्त होगा देश कर्जमुक्त होगा और जो देश जो कंपनी कर्जे से मुक्त है जो घर कर्जे से मुक्त है है ऐसे के सवता है और वह स्ठेमाइनों में सच्छे समरिभ होते हैं अमीर होते है तो कर ज़ेंस मुख्ष हो है आप क China है आपसे देश आपसे समाज है आप कर्शें मुख्ष है और हम ये यह दूर नहीं और हमारे उपर को ech हो गई है तुर आप कि उम्मीद करता हूं आप अपने डेट को रिटन ओफ हो गया है तो मुझे कभी करना ही नहीं है ऐसा किसी ऐसे किसी भ्रह्म्य नहीं रहो गए जो यह सेट्व्मेंट दे आकर के रहो काम खत्मिकरो मैं कहता कर वह कहीं ज्यादा नींतों हो Layer दूसरे रास्ते चलेगा दूसरा रास्ता क्या है इमरजंशी्व इसाड परचो कि मुंटव कर दिए कूंद मेरा वीडियो है वार तो कि दूसरा रास्ता क्या है मेडिकल इंशॉरेंस हैट पॉलिशी को देखे मेरा मिडियो कि टार्म इंसार एकशा है मेरे वीडियो नहीं किसी और देख लिए तक मैनों उस पर बनाया नहीं बना दूके जल्दी कि आगे भाई बुड़ापे में क्या करना है अभी आप कर्च में अगर हो तो कौन देखेगा आपको कोई नहीं देखता है कड़ी बात है लेकिन कोई नहीं देखता अगर आपके पास खुद का मकान नहीं है तो जब आप सिश्टी प्लस हो जाएंगे ना तो आपका कोई भाई दोस्त रिस्तेदार कोई भी यह नी बलेगा तो मेरे मकान मेरे जाना बढ़िए कि उल्टा यह बनेगा सारे जिन्दकी क्या किया अभी भी बोलते होंगे यह कंट मेरे लेकिन आप ही कि वहावनाई में व्यक्त कर रहा हूं आप भी जानते ऐसा ही होता है तो चलिए जो भी कर्जे निश्चिन्त रहिए मिटाईए उसे दूर कीजिए और एसेट्स क्रेट करने की कुशिश कीजिए उमीद करता हूं मेरे मैसेज लाउड और क्लियर है हमेशा की तरह मिलता हूं आप से अपने वीडियो में तब तक के लिए मुझे आग्या दीजिए नमस्कार